ये वीडियो शेर करते हुए कहा जा रहा है कि जर्मनी के बर्लिन शेहर में आस्मान से अजान सुनाई दी इसे चमतकार बताते हुए फेस्बुक पर ये वीडियो काफी शेर किया जा रहा है आप सबसे पहले सोशल वीडिया पर वाइरल ये वीडियो देख लीजे साल 2020 में भी ये वीडियो इसी दावे के साथ पोस्ट किया गया था WhatsApp पर ये वीडियो यही दावे के साथ वाइरल है आए जानते हैं इस दावे की सच्चाई क्या है वीडियो में एक रंग बे रंगी इमारत दिखती है इस इमारत की जगह का पता लगाने के लिए Alt News ने Google Lens की मदद ली हमें कुछ लिंक्स मिले जिसके अनुसार ये इमारत बरलिन की है Google Street View की मदद से इस इमारत के बारे में सर्च करते हुए Alt News को इसके बगल में एक मस्जिद दिखी ये मस्जिद वाइरल वीडियो में भी दिखती है इस मस्जिद का नाम दार अस्सलम है लेकिन Street View में मौझूद तस्वीर 2008 की है फिलहाल इस इमारत का रंग बदल दिया गया है इस जानकारी के आधार पर कीवर्ट सर्च करते हुए और न्यूस को रपली की 5 अपरेल 2020 की एक रिपोर्ट मिली रिपोर्ट के मताबिक जर्मनी में सोशल डिस्टंसिंग के नियमों में उलंगन के बाद मस्जिद की नमाज रोक दी गई थी इसके अलावा 21 सेकंड पर इस वीडियो में एक व्यक्ति गाते हुए भी दिख रहा है यानि यहां हमें वीडियो में सुनाई दे रही आवास का पता भी लग गया चार अप्रेल के रपली के आर्टिकल के मताबिक बर्लिन के दारसलम मस्जिद के बाहर करीब 300 लोग एकटा हुए थे कौरोना के नियमों में उलंगन होने की वज़से भीड को वहां से हटा दिया गया था कुल मिलाकर अप्रेल 2020 में बर्लिन की सडक पर कुछ लोग अजान की आवाज रिकॉर्ड कर रहे थे इस गटना का वीडियो सोशल मीडिया पर फर्जी दावे के साथ शेर किया गया कि बर्लिन में आसमान से अजान की आवाज सुनाई दी कर दो